हेलो एवरीवन, चलिए आज समुंदर की सैर पर चलते हैं। आज की वीडियो में हम समुंदर के दो खतरनाक क्रिएचर्स ऑर्का और Great white shark के बारे में जानेंगे। Orca versus great white shark, कौन है सबसे खतरनाक? समुंदर आकर्षक जीवों से भरा हुआ है। Great white sharks और ऑर्कास दोनों ही बहुत भयंकर शिकारी है। ये समुंदर के फूड चेन को बैलेंस में रखते हैं। समुंदर के दूसरे स्पीशीज के पॉपुलेशन को रेगुलेट करने में ये दोनों जीवों का अहम रोल होता है। Great white sharks और ऑर्कास दोनों ही आइकॉनिक मेराइन मैमल्स हैं। इन दोनों में से कौन ज़्यादा खतरनाक है, ये एक चर्चा का विषय है। कौन सबसे बड़ा है, कौन सबसे तेज है, कौन सबसे भयंकर है और कौन डिजर्व करता है अल्टीमेट मेराइन प्रिडेटर का टाइटल। अगर बात की जाए इनके साइज की तो ऑन एवरेज ऑर्कास, जिन्हें किलर वेल्स भी कहा जाता है, Great white shark से दो गुना या तीन गुना हैवी होते हैं। इसका मतलब ये है कि ऑर्कास साइज और वेट में Great white shark से आगे होते हैं, तो वेट के मामले में ऑर्का क्लियर विनर है। अगर बात की जाए इन दोनों की स्पीड की तो great white sharks incredibly fast swimmers होते हैं। इनकी स्पीड 25 माइल्स पर आवर होती है। वहीं ऑर्कास की स्पीड होती है 35 miles per hour. Most importantly orcas इस स्पीड को कंसिस्टेंटली मेंटेन कर सकते हैं। अगर स्पीड में विनिंग की बात की जाए तो ये उनके ट्रैवलिंग डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। अगर बात की जाए इनके दांतों और बाइट फोर्स की तो ऑर्का की bite force around 19,000 pounds per square inch होती है। वहीं Great white shark की बाइट 4,000 पाउंड्स पर स्क्वायर इंच होती है। ऑर्का के दांत शिकार को फाड़ सकते हैं पर चबा नहीं सकते। वो अपने शिकार को पूरा निगल लेते हैं। इसका उल्टा Great white sharks के दांत शार्प होते हैं। इनके 300 नुकीले दांत होते हैं जो शिकार को कुछ सेकंड्स में ही चबा सकते हैं। उनकी सेंस ऑफ स्मेल भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी होती है, जिससे वो शिकार को दूर से ही डिटेक्ट कर लेते हैं। बाइट फोर्स और नुकीले दांत को कंसीडर किया जाए तो क्लियर विनर है great white shark. Great white shark अकेले शिकार करना पसंद करते हैं। वो अपनी चुस्ती से शिकार को लाइटनिंग स्पीड पर दबोच लेते हैं। दूसरी ओर ऑर्कास झुंड में शिकार करते हैं। उनका शिकार बड़े समुद्री जीव होते हैं जैसे कि सील्स और सी लायंस। इन्हें सोशल और कोऑपरेटिव हंटर्स माना जाता है। इन्हें अंडर वाटर टीम वर्क की इम्पोर्टेंस पता है। ये अपनी स्ट्रेंथ और साइज का इस्तेमाल करके निश्चित करते हैं कि इन्हें बड़ा और पेट भर खाना मिले, जो इन्हें सरवाइव करने में इनकी मदद करे।
अगर size, weight, speed, bite force और हंटिंग स्ट्रैटेजीज को देखें तो ऑर्का क्लियर विनर है। वहीं अगर सिर्फ अपीयरेंस को देखें तो Great white shark winner है। उनका खतरनाक अपीयरेंस उन्हें भयानक बना देती है। इवन हॉलीवुड उनकी अपीयरेंस से इंस्पायर होकर मूवीज बना चुकी है, जैसे जॉस और डीप ब्लू सी। कई साइंटिस्ट और रिसर्चर्स का ये मानना है कि ऑर्का ज़्यादा खतरनाक शिकारी होते हैं। अगर बात की जाए कि कौन एक दूसरे को मार सकता है तो अमेरिकन ओशियंस के मुताबिक orcas Great white shark का शिकार करते हैं। वो व्हाइट शार्क्स पर जानलेवा हमला करके उनके लिवर खा जाते हैं। इंटरेस्टिंगली साइंस फोकस डिक्लेयर करते हैं कि ऑर्कास सबसे खतरनाक होते हैं। उनकी इंटेलिजेंस को कंसीडर करने पर ऑर्कास सिर्फ बड़े ही नहीं, स्मार्ट भी होते हैं। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे।